हेलो गाइज तो कैसे है आप लोग कैसी भी एग्रो क्लासेज कुछामन के यूटूब सेनल पर आपका अर्दिक स्वागत है और आज आपने बात करके चलेंगे केमेस्ट्री की जो आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट है जेट, ICR, BHU तीनों के लिए या और भी आप जैसे नीट वगेरा के चुको और उनमें करना चाहते हो तो उसके लिए भी इंपोर्टेंट है और आज का जो टोपिक है वो है केमेस्ट्री का सबसे बेसिक टोपिक औ बतादू आपको यहां तक की IIT एडवांस तक में भी क्यूसन आया है मतलब जेट, ICR, BHU में तो हर साल आपको मिली ही जाएगा उसके अलावा भी बहुत सारे क्यूसन है जो पूछे जाते हैं और वहां से क्यूसन एक क्यूसन आपको मिल जाएगा जैसे कि मैं डिसकस भी कर Configuration जिसको आप हिंदी में बोलते हो Electronic विन्यास अब सबको लग रहा होगा कि यह topic बहुत easy है लेकिन यह topic easy कब है वो देखना है यह topic easy वो नहीं है कि 30 तक के element के अपने electronic विन्यास लिख दिये यह topic easy तब होगा जब अपन पूरे 118 तत्वे का electronic विन्यास लिखना शीख जाएंगे और उसके लिए पूरा यह topic clear करने के बाद में एक formula बताऊंगा जिससे कि आप within 20 seconds आप answer कर सकते हो किसी भी question का तो पहले अपने start करते हैं कि electronic विन्यास होती क्या चीज है तो ध्यान रखना electronic विन्यास की यदी में definition की बात करूं तो इससे भी उड़े हैं तो definition की बात करके चले हैं तो definition क्या बोलती है कि अपने को electron खुद बोल रहा है कि electron का विन्यास ही है तो electron को भरना है कैसे बरना है तो electron को उर्जा के बढ़ते करम में भरना यहांनि कि increasing order अब यहां पर अपने increasing order ही क्यों लिया decreasing order क्यों नहीं लिया इसके पीछे भी रीजन ये है कि यदि उर्जा का न्यूनितम बड़ते करम का मतलब ही है कि पहले सबसे चोटी चीज उसके बड़ी चीज उसके बड़ी चीज और उसके बड़ी चीज और उसके बड़ी चीज ये इसलिए किया क्योंकि यदि किसी भी चीज की या किसी भी मोलेकुल की उर्जा अब भी उर्जा बढ़ेगी तो इस्ताइतवे घटेगा या फिर इस्ताइतवे को बढ़ाने के लिए उर्जा को घटाना पड़ेगा अब एक चीज़ देखते हैं कि इस चीज़ को याद कैसे करें तो हमेसा ध्यान रखना गरीब आदमी मन से खुश है यानि गरीबी में होएगा बढ़िया कपड़े पहनेगा और दोस्तों को फोल लगाएगा कि आज तो पाल्टी भाई देगा लेकिन मालों वह 500 रुपे खर्च हो गए तो दूसरे दिन उठा और दूसरे दिन क्या करेगा भई उठके नाद होके और पजामा पहनके वापस हो जाएगा क्योंक विन्यास जो है कि इसको समझने के लिए अपने को क्या है कि ओफ्पो का रूल पढ़ना होता है जिसके अंदर पहली चीज़ आती है एन प्लस एल का रूल एन प्लस एल नियम अब इस एन प्लस एल नियम की बात करते हैं तो अपने जनरली एन प्लस एल नियम पड़ाओगा लेकिन यहां से दो पोइंट बताओंगा जिस से आपको एक बार मैं बता दू कुशन भी आया हुआ है कि यहां पर जो एन है यह होती है मुख्य कौंटम संक संक्या जिसको अपन क्या बोलते हैं प्रिंसिपल कौंटम नंबर इस से जदा इंपोर्टेंट अब वाली चीज है और वो क्या है इसी को पता लगाने के लिए ध्यान रखना आवर्त साहरणी में जिस आवर्त में तत्व उपस्तित है वो आवर्त ही यहां पर आयन की वेली हो जाएगी यानि क्या बोल रहा हूं कि आवर्त संक्या यानि कि ये क्यूशन इस परकार पूचा गया था कि जो मुख्य क्वांटम संक्या होती है वो किसको निरूपित करती है तो ध्यान रखना आवर्त साहरणी में आवर्त की संक्या को निरूपित करती है कौन मुख्य क कून आवर्थ है पहला आवर्थ में हाईड्रोजन उपस्तित ہے और इसका इlektronik vinniais देख लेना वन ऐस इन 係ले любके कि संख्या आप इसरा ले दो मैंने ले लिया क्लोरीन क्या लिया क्लोरीर लिया अब क्लोरीन को आप देख सकते हो क्लोरीन का आवर्त कौन सा होता है थार्ड और क्लोरीन का इलेक्ट्रोनिक विन्यास भी देख लेगा ना ए उसने क्या बता दिया आवर्त की कलोरीन तीसरे आवर्त में उपस्तित है तो ये क्यूसरे पुछा गए कि आवर्त की संक्या को कोण रिपीड करता है मुख्य क्वान्टम संक्या या और पिरन शेजीं निवह दो सकता हो प्रिंसिपल गोंटम संक्या दूसरी चीज़ें यह कि L क्या है तो ध्यान रखना यह होती है द्विगंसी क्वांटम संक्या क्या होती है द्विगंसी क्वांटम संक्या अब यह क्या होती है कि अलगलग उपकोस के लिए अलगलग होती है तो आपको सिर्फ इतना ध्यान रखना है कि इस L की वेल्यू जो आपका S उपकोस है आपका जो S सब सेल है उसके लिए होती है 0, P के लिए ये होती है 1, D के लिए होती है 2, और F के लिए होती है ये 3 अपने को कुछी नहीं करना आगे जो संक्या दीवी रही कि उसको जोड़ना है और L की वेल्यू अपने को S, P, D, F से पता चल लेगी अब यहां से दूसरी चीज जो पूछी जाती है वो चीज क्या है कि अपने को इस संबंद से कभी कबार क्यूशन इस परकार भी पूछ लेता है कि मालो मेरे पास दिया वा था कि मेरे पास है 1, S और 2, P अब इसको दो तरीके से क्यूशन पूछ सकता है पहले मैं लगाँगा इसके अंदर N प्लस L का नियम तो N प्लस L को जोड़ो तो N की वेल्यू कितनी है एक L की वेल्यू S के लिए 0 तो इसका योग कितना आ गया एक इसके लिए में सेम चीज लिकूंगा N की वेल्यू दो P के लिए L की वेल्यू कितनी है एक 2 और 1 कितना हो गया 3 तीन हो गया अब इदर देखो यहां पर N प्लस L का नियम क्या बोलता है N प्लस L का नियम जो है वो क्या बोलता है पहले चीज़ ध्यान रखना कि जिसके लिए N प्लस L की वेल्यू सबसे कम है उसमें इलेक्ट्रोन पहले वरो उसमें इलेक्ट्रोन पहले वरो कैसे इसके बिचे रीजन है दूसरी चीज़ क्या बोलता है कि माल लो ऐसी कंडिशन आजाए कि यह N प्लस L की वेल्यू समान आजाए तो क्या बोलता है कि N पलस L का मान अगर समान हो तो इलेक्ट्रोन उसमें या उस उपकोज में वरना है जिसके लिए जिसके लिए N का मान कम हो अब इधर देखेंगे कि अपने पास नियम क्या था N पलस L का नियम बोल क्या रहा है कि पहले उसमें बरो जिसके लिए N पलस L की वेल्यू क्या हो कम और N प्लस L की value यदि सेम आ जाए तो फिर किसमें बरोगे कि जिसके लिए N की value क्या होनी चाहिए कम होनी चाहिए यहाँ पर देखो N प्लस L का योग 1 है और यहाँ पर क्या है 3 तो electron पहले किसमें बरा जाएगा 1S में के 2P में तो electron पहले बरा जाएगा 1S के अंदर लेकिन कभी कबर कि उसने से भी बूज लेता है कि energy किसकी ज्यादा होगी तो energy का क्या कड़ दो उल्टा क्योंकि वो इस्ताइट वक्य करम के क्या होती है वित करमानुबाती होती है अब देखो इसका example लेते दूसरे वाले का यह पहले वाले का example था अपने दूसरे वाले का लेते हैं मालो मेरे पास मेरे ता 2P और 3S तो 2P के लिए N की विल्यू तो सामने लिए Q सेंग के है तो 2P के लिए L का मान कितना एर है 1 तो 2 प्लस 1 कितना हो गया 3 यहाँ पर 3S के लिए देखते हैं जिसके लिए n का मान कम हो उसी के अंदर electron बढ़ दो तो यहां पर n की value किसके लिए कम 2p के लिए तो electron पहले किसमें बढ़ा जाएगा 2p और 3s के बांदर बाद में बढ़ा जाएगा अब बात करते हैं नेक्स यह नियम क्यों पढ़ा तो ध्यान रखना इस नियम को अभी कहीं भी कुछ भी नहीं करना है आपने आज तक जो पढ़ा उसको भूल जाना क्योंकि इस नियम को में लास्ट वाड़ा जो अपना राज का फॉर्मूला है जिससे अपने किसी भी element का ल एक्जाम्पल क्या बोल रहा है कि अपना जो दूसरा रूल है इसने क्या बोलाता है कि यदि N प्लस L की वेल्यू समाना जाए तो इलेक्ट्रोन किसमें बरना है जिसके लिए N का मान क्या था कम था ऐसा क्यों मा देखना कि माललो मेरे पास में कोई एटम बढ़ा था और इसके बाहर एक, दो, तीन और सेम मेरे पास में कोई दूसरा एटम पढ़ा था और उसके लिए भी क्या था ये कंडिशन थी अब इस दूनों कंडिशन के अंदर देखना है कि मेरे पास में N का जो मान है ये किसको बताएगा कोश की संक्या को कि कौन से कोश में पढ़ा है तो मेरे पास में क्या था ? मेरे पास में एक थो था 2P और एक था मेरे पास में 3S n पलस l की value समानती, यहां पर n देखो 2 है यहां पर n देखो 3 है, कि यह जो टूपी वाड़ा एलेक्ट्रोन है यहां पर बात कर रहे होемे 2P की और यहां पर बात करेंगे अपन 3S की तो 2P वाले के अंदर इलेक्ट्रोन वालनों यहां पढ़ा है और 3S वाला जो इलेक्ट्रोन वो पढ़ा है यहां पर अब दोनों के अंदर देखो यह यह दी इलेक्ट्रोन यहां पर पढ़ा है तो इनके बीच में देखो होगा इस्ताहित नाएं बढ़िया होगा यहां पर देखो इन दोनों के बीच में दूरी जैदा होगी क्योंकि तीश्री एकोस में इलेक्ट्रोन पड़ा इसका मतलब क्या हुआ इनके अंदर ये दी दूरी ज्यादा दूरी ज्यादा है तो आकरसन क्या होगा कम होगा और आकरसन कम होगा तो इस्ताहित वह क्या होगा कम इसलिए N की वेल्यू कम थी उसमें इलेक्ट्रोन बढ़ाता क्यों क्योंकि अपन इस्ताहित वह बढ़ाना चाहते हैं अब देखो नेश्चीज यहां पर लेते हैं अपन एक्जाम्पल एक्जाम्पल में मेरे पास में अतामाल लो टूपी त्री एस फॉर डी फाइफ एस शिक्स पी यह सब मेरे पास में दिये हुए किन में से कौन चूपकोस में में इलेक्ट्रोन बढ़ाओ तो अपने को क्या लगाना भाइ N प्लस L का नियम लगाना है N प्लस L का नियम लगाएंगे तो यहाँ पर क्या होगी वेल्यू इसके लिए 2 प्लस 0 कितना हो जाएगा 3, यहाँ पर कितना हो जाएगा 4 plus 2 तो कितना हो जाएगा 6, यहाँ पर कितना हो जाएगा 5 plus 0 कितना हो जाएगा 5 यहाँ पर कितना हो जाएगा 6 plus 1 equal to 7 तो यहाँ पर देखो second rule तो पहले ही अपने को require हो गया, कि यहाँ पर देखो में किसमें बरूंगा में 3S के बंदर 3S के बाद में अब देखो यहां पर 7, 6, 6 और 5 तो पहले किसमें बरूंगा 5S उसके बाद में 4D उसके बाद में 6P तो यह क्या आगया अपना इलेक्ट्रोन को बरने का करम यह भी नहीं बोल सकता हूं उड़ा का करम लेकिन इस्ताहित्व का करम पूछे तो इसका ज्यादा फिर कम फिर कम सबसे कम इनर्जी का करम सबसे कम सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा सबसे इस्ताहित्व है इसका सब कुछ आजा सकता है अब देखो नेक्स चीज अब यहां पर अपने लोवर क्लासेज में या फिर 11 12 में भी बहुत बार एक चीज बढ़ी थी वो एक अपने कुछ ट्रिक लिखवाया करते थे कि सबसे पहले आप लिखोगे 1S फिर आप लिखोगे 2S 2P फिर आप लिखोगे 3S 3P और 3D फिर आप लिखोगे 4S 4P 4D और 4F और पिर इसको ऐसे काट दोगे और वोलेगा कि इसके अंदर एलेक्टो मुसमें पिर इसमें ऐसे कंटी नू चलता रहेगा आद से यह रूल नई लगाणा है क्योंकि अपने को क्यूशन करना है 20 से 30 से कि अपने को टाइम इतनमीमिलेगा या तो 20 सेकेंड या फिर मिलेग तीस सेकेंड अब देखो अब करना क्या है अपने को इसके अंदर ये रू लगाएंगे तो अपने को टाइम ज्यादा लग जाएगा तो आपको क्या करना कि जैसे मैं बोल दूँ कि बाई 114 नंबर वाले तत्व का इलेक्ट्रों युनियासली को तो कितने काटोगे 114 तक अपने को इसा न रखना फोर्मूला क्या है फॉर्मूला द्यान रखना फोर्मूले मिलकर आई की एड़र माइनस टू एफ को एड़र माइनस बन दी intervenes और यह एड़र पी उसे नहीं करना पहले दो गट प।ह फिर लो या फिर कुछ नहीं करना अपने को तो यहां पर देखो आई है क्या यह सबसे इंपोर्टेंट चीज है तो ध्यान रखना आई है जिस तत्तुए का आपको इलेक्ट्रों गुन्यास लिखना है ना उस तत्तुए के समीपस्ट यानि उससे पहले वाली जो समीपस्ट अक्रिये इसको फाइंट करना है अब देखो अपने को क्या करना है पहला काम कर लिए नीरस के समीपस्ट जोाहिं है कि इसको फाइंड करना आ है अबने मैंने कुछ बताया था पहले तो ध्यान रखना है कि यह पता लगना है कि वो कौन से आवर्त का तत्त हुए तो यहाँ पर एन क्या हो जाएगा आवर्त की संक्या आवर्त की संक्या क्या हो जाएगी एन हो जाएगी अब आवर्त की संक्या एन हो गई तो एन की वेल्यू में से दो गटा दो और F लिग दो और एकठा को D लिग दो और आगे-आगे आवर्थ की संख्या लिग दो तो इस परकार अपने क्या कर सकते हैं तो अपने फॉर्मूले से क्या लिख सकते हैं electronic विनियस अब देखते हैं इससे फाइदा क्या हुआ जैसे मैंने लिया सुरू से ले लेते हैं अपन मैंने लिया हाइड्रोजन की हाइड्रोजन का इलेक्ट्रोनिक विन्यास लिखना है सर मेरे हो तो मैं क्या करूँ कुछ नहीं करना इधर देखो मेरे पास ती मैं सबसे पहला काम क्या है नियरेस्ट गेस कोई बात नहीं है का पहला, अब पहले आवरत में से 1 में से 2 घचो, कि माइनस का 1F होता ही नहीं है, अटा दो, água में से 1 गया 0T होता नहीं है, बचा क्या, 1S और 1PB नहीं होता तो बचा क्या है, 1S, कितने इलیکٹरोन पळने थे, जितने नंबर पर हाइड्रोजन आता है तो 1S1 सेम चीज अग इस फॉर्मूले से अब अपने क्यूशन करते हैं एक और जो बहुत ज्यादा है इंपोर्टेंट जिससे मेरे को बोला गया था कि अपने को डीब लोग का सामाने सुतर बताना है जो कि पिछली बार आया भी था जेट के अंदर इधर देखो डीब लोग का सामाने सुतर निकालना था कुछ इक बात है डीब लोग का कोई भी एक अलिमेंट लिया मैंने इस केंडियम ले लिए इस केंडियम लेने के भाद मैंने लिया सकेंडम के देखो nearest Guest conclusion यह भाई यह लिया मेंने आरगन कितवी अतारra नंबर अप्पर अब देखो आरगन आवर्ट कौनससा तो आप देख सकते हो लिय्यम नियोन आरगन मतला आरगन कौन से में तीसरी आवर्थ में तो अपने क्या किया लिया तीसरा तीसरे में से तीन में से दो गया एक वन एफ नहीं होता है काड़ दो तीन में आवर्थ कौन से लिए नहीं और तो अब देखो इधर यहां पर क्या हो जाएगा चोते आवर्थ के अंदर ह तो त्यावर्ट में च्यार में से एक गया तो आजाएगा अपने पास में 3D क्योंकि F तो एक्जीस्टी नहीं गड़ता 2F इदर देखो नेक्स चीज अब यहां पर क्या हो जाएगा 4S और क्या बज गया 4P अब ध्यान रखिया तो पहली चीज क्या कर ली थी अकरीगे इसको को पहिचाना अभी या किया यह आतने मामला कि अब क्या करें तो द्यान रखना हुआ अभी क्या करना अपने को अब लगानए अपने को एन-प्लेस-उस यथे बहुत idle इंपर हैं तो एक आ प्लस-इल का रूडुम तो एन-प्लैस-व का रूल देखो है इनकी ऊपर लगो तो एन प्लस ल लिए तो टू यहां पर क्या हो जाएगा फूर प्लस जीरो फूर प्लस लिए तो यहां पर देखो थी ओर टू कीतना हो गया फाईफ पूर फॉर वन फाइफ फॉर जीरो फॉर इसका मतलब सलेक्टरों पहले किसमें बरना है 4 s के अंदर तो मैंने देखा आरगन कितने हाऊ 18 पर अपने को बरना किसका आता इसके इंडियम इसके कितने पर आता है आरगन के बाद है Supreme इसके इंडियम 21 अभी देखो कितनी एलेक्ट्रोन बच गये भई इलेक्ट्ट्रोन बच गये 3 तो S के अंदर electron कितने बरे जाते हैं दो अब अब अच्छा गया अब इसके बाद में देखो अपने पास बस गया 3D और 4P electron पहले किसमें बरे तो यहां पर देखो दोनों के लिए value सेम आ गई तो जिसके लिए N की value कम उसमें बरो तो 3D में बरा जाएगा और 3D के अंदर electron कित उन से क्या गुरूंगा देखो यह तो यह आरगन यहनिकि एक तो electron आएगा 3D में एक आएगा 4S 2 के अंदर अब इदर देखो मैंने क्या बोला था कि जो N की संक्या है N का जो मान है यह N की जो value आपको दिवी जो संक्या आगे लिखी हुई है वो किसको बताएगी भाई आवर्थ को इसका मतलब कौन से आवर्थ में है चोते आवर्थ में तो 4 तो N की value है यहाँ पर माल अपना जो configuration आया तो वह क्या है था 4 तो 4 क्या हो जाएगा रहा N की value तो 3 को क्या लिखता हूं मैं N-1 तो क्या हो गया इसके इंडियम के लिए आरगन यह तो हो गया आरगन फिर क्या हो गया N-1 D-N-S यहनि अपने पास एक inert case होगी उसके बाद में N-1 D-N-S अब इसमें क्या होता है कि अपन जब configuration लेते हैं तो जब इसके इंडियम से जिंक तक में लिखूंगा तो अपने पास में chromium और copper के अंदर क्या होता है हाफ फिल्ड और full field theory काम करती है वहाँ पर अपने को क्या करना हाफ फिल्ड और full field theory का use करना होता है अभी में एक्जामपल में करके भी बताऊंगा कैसे होगा तो उस हिसाब से प्लस अपने पास में palladium जो है इसके electronic configuration लिखते है तो उस time क्या होता है कि यहाँ पर s के अंदर zero electron होते है इसलिए अपने पास general formula लहीं आ गया तो इसके अंदर value कहां से लिखने है तो ध्यान रखना n-1 और n-s 0 से 2 d1 to 10 यानि कि अपने पास में अभी यहाँ पर तो कोई innate case होगी general formula के हो गया n-1 d1 to 10 ns 0 से 2 तो इस परकार जेट का question किया जा सकता था वहाँ पर अपने पास options होते हैं तो ज्यादा जल्दी में निप्टा सकते हैं अब इदर देखो chromium और copper की बात करते हैं कि इसके अंदर ऐसा क्यूं हुआ अब मेरे पास में मैंने लिया chromium और यहाँ पर लिया copper और ध्यान भी रखना इन दोनों में से क्यूशन भी पूछा गया है तो chromium का जब मैं लिखूंगा तो chromium कितने प्यायरा था भई स्केंडियम टाइटेनियम वेनेडियम और chromium मतलब 24 और यह कितने बेदा 29 के उपर जब मैं इसका के अब इधर देखो इन कक्षकों के अंदर मैं क्या करूंगा इलेक्ट्रों तो यह पर देखो एक दो तीन चार और ऐसके अंदर आपको पता होगा एक इसको होता है तो यह वाला जो एक इलेक्ट्रों ता वो कहां चला गया यहां पर चला गया इस क्रोमियम के केस में क्या होता है कि एक्सेप्शनली कहा चला था इलेक्ट्रोन यहां पर आ जाता है ताकि को यह भी इस्ताई हो गया और यह भी क्या हो गया इस्ताई हो गया तो दोनों क्या हो गया इस्ताई हो गया इसलिए यहां पर करूंडया हम गया सो हो गया है तो क्रोमियम और क्रॉमियम और कोपर का क्यूषन क्योंगा DOGAN कि बीट प lender अब कोई कुछAKन के पूछ ले तो इस परकार क्या होता है क्या है तो क्यूशन इस प्रकार है क्यूशन बोलता है कि कोई तत्वे खोजा गया है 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 जिसका जेड इक्वल टू वन वन फोर है, जेड इक्वल टू क्या है, वन वन फोर है, तो इस तत्वे के लिए इसका वर्ग तता सुत्र का इलेक्ट्रोनिक विन्यास क्या होगा, अब देखो जेड ब्राबर वन वन फोर, अब वन वन फोर है तो आपको पता होगा, अब टोटल एक्टार नातत वय होगे, तो आवते, आपने HEY को शीदवा पता चल गया कि गया कि सेंथ आवड आवर्ट के अंदर है, इसका मतलई N की वेल्यू के दिनी हो गई? साथ तो n-2 की वेल्यू कितनी हो गई 5 और n-1 की वेल्यू हो गई 6 तो n की वेल्यू आ गई अब अपने को फाइंड करनी है समीपस्त अक्रिये गेस और आपको बता होगा कि red on इसके पास में 86 पे परजेंट red on के बाद में अपने को वह इफ अपना सुतर n-2 f n-1 d n s n p अब देखो n की वेल्यू कितनी थी 7 तो n-2 की वेल्यू कितनी होगी 5 तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा red on 5f n-1 कितना है 6 d n की वेल्यू कितनी 7s और 7p अब देखो next चीज अब अपने को इलेक्ट्रोन बढ़ने तो इलेक्ट्रोन पाइले किसमें बढ़े f में बरेक, d में ब लगाया एनले confidential कि यहां पर इंडेशा लेट spice ऐ तो 5 फिस थ्री ए एक स्क्री मिल्प ने कि ठीट याँ पर six फ्लेस डी एक बरिंघी ड्यरों रहा जायेगा 7 plus 1 अब यहाँ पर देख इनको जोड़ो 5 और 3 कितना हो गया? 8 6 plus 2 कितना हो गया? 8 7 plus 0 कितना हो गया? 7 और 7 plus 1 कितना हो गया? 8 हो गया तो electron इसका मतलब यह तो fix हो गया कि पहला तो electron बढ़ा जाएगा reason के n plus l की value सबसे कम है उसके बाद देखो इन तीनों में से अब electron किसमें बढ़ें? तो अपने पास देखो यहाँ पर भी 8 है, यहाँ पर भी 8 है, यहाँ पर भी 8 है तो n की value देखो सबसे कम किसमें? 5 यहनि इसको कितने number पे वरूंगा में? 2nd पे यह किस पे बढ़ा जाएगा? 1st पे, वो 2nd पे और यह कितने number पे आएगा? यहाँ पर आइन की value 6 है, तो यह हो जाएगा 3rd पे और 7P क्या हो जाएगा? 4th number पे बढ़ा जाएगा चलो में बढ़ना इस्टाट करता हूँ red on 86 पे हो गया 86 के बाद में मैं क्या करूँगा? मैंने दे दिये 2 electron 7S को 88 हो गए मैंने F के अंदर electron कितने बढ़ सकते है? 14 D में कितने electron बढ़ सकते है? 10 electron अब देखो कितने बच गए? 86 और 2, 88 88 और 10 कितने हो गए? 98 इसके अंदर मैं जोड़ूँगा कितने? 14 कितने हो गए? 2 अब देखो अपने पास atomic number कितना था? 114 यानि कि 2 electron बच गए? वो 2 electron कहां बढ़ दूँगा में? P के अंदर अब देखो सामाने सुतर के अंदर N की वेलू पहचान नहीं होती यहाँ पर देखो N की वेलू कह है? 7 यानि कि पहली चीज साथवे आवर्थ का तत्वे एक चीज के लिए होगी दूसरी सबसे इंपोर्टेंट चीज कि साथवे आवर्थ तो है लेकिन लास्ट इलेक्ट्रोन किसके अंदर बढ़ा गया था? P के अंदर अब देखो इसका फाइदा यह मिला था कि में इदी F ना भरके पहले इसमें फिर इसमें उल्टा बढ़ देता इसमें पहले एलेक्ट्रोन बढ़ देता यह तो F ब्लोक का इलेमेंट हो जाता जबकि देखो लास्ट इलेक्ट्रोन का आया? P के अंदर इसका मतलब मेरे को इसमें ब्लोक भी पता चल गया कि तत्वा कौन से ब्लोक का है? P ब्लोक का तत्वा है तीसरी सब से इंप्रोटेंट चीज P ब्लोक के अंदर 7 को क्या मानना मेरे को? N तो सुत्र क्या बन गया? Ns2, Np2 Ns2, Np2 किसका सामानी सुत्र होता है? याद करो कारबन परिवार का किसका होता है? कारबन परिवार का इसका मतलब मेरे को इसका देखो वर्ग पता सल गया कौन सा? कारबन परिवार यानि कारबन परिवार का सदसे Next important is कि मेरे पास इसका electronic vinyas भी आ गया और electronic vinyas क्या आया redon उसके बाद में 5F14 6D10 7S2 और 7P2 यह आ गया इसका electronic vinyas जो अपने को निकालना था और वर्ग क्या आ गया carbon परिवार जो option में दिया हुआ था और अपन अब तो block भी निकाल सकते हैं कि पी ब्लोक में यहीं पी उपकोस के अंदर कितने एलेक्ट्रोन है तो दो इलेक्ट्रोन बरे गये थे इतने क्यूशन इसमें से पुछे जा सकते हैं और देखो अपने एक से लेकर तीस तक के नहीं अपने किया है एक सोच्वधा नंबर वाले परमानू का electronic electronic विन्यास निकालना सीख लिया तो इस परकार अपने क्या कर सकते हैं निकाल सकते हैं अब देखो electronic विन्यास से एक बार क्यूशन आया वा था वो बहुत कि वह बहुत मतलब तरीके से पुछा था इसने और उसको थोड़ा सा अपन क्या करते हैं परमानू वाले चेप्टर में से थोड़ा सा नोलेज यहां लगा के और उसका देखना आंशर करेंगे उसने यह बोला था कि अपने को निकालना है nitrogen nitrogen का उत्तेजित अवस्था में electronic विन्यास यह बहुत important question था जहां गलती करने के ज्यादा चांस होते हैं अब देखो यहां पर पहले चीज़ किये इसने उत्तेजित अवस्था तो अपन देखते हैं उत्तेजित अवस्था क्या होती है उसके बाद में इसका electronic विन्यास निकालते हैं सामने electronic विन्यास क्या होता nitrogen का कितने नंबर पर आती है बाई 7 पर तो 1s2 2s2 2p3 यह हो जाता तो अपन को क्या करना था इसने बोला था है कि इसके अंदर nitrogen का अपने को electronic विन्यास निकाल ला तो अब देखो नाइट्रोजन का electronic विन्यास निकाल था इसको सोड़ दो बायतम कोस कौन सा 2s तो 2s के लिए देखो यहस में दो electron बढ़ दी है मैंने और P के अंदर भी क्या बढ़ दी है electron बढ़ दी है एक दो और तीन उत्तेजी दवस्ता का हुआ है कि इस electron को यहां से अभड़ाना अब यहां से त्वी के बाद में देखो यह नहीं जाएगा तो इसका मतलब इसके अंदर उत्तेजी दवस्ता पूटी नहीं है इसके अंदर उत्तेजी दवस्ता होती नहीं क्योंकि नाइट्रोजन का टू पी टू एस टूपी अब अदर इस परकार option दिये वे थे उसने सामाने option नहीं दिये थे और वो option इस परकार थे एक तो तेज़ दवस्ता इसमें होती नहीं है जिसका answer आपने वो भी पढ़ाओगा कि PCL5 तो बन जाता है लेकिन NCL5 नहीं बनता है तो वो भी यहां से हो जाता है एक क्यूशन वो भी था अब यहां पर देखो उसने option में क्या किया था कि 1S2 दे दिया 2S2 दे दिया कोई doubt नहीं है फिर बोला कि 2PX1 2PY1 और 2PZ1 तो इस परकार भी क्यूशन पूच लेता है PX PY और PZ क्योंकि अपने को पता है इसके अंदर कितने orbital थे एक दो तीन और तीनों का नाम क्या होता है PX PY और PZ तो कभी का बार इस स्प्लीटिंग करवा कि पूच लेता है तो ध्यान रखना S का तो केवल S ही था P के अंदर कक्सक कितने होते हैं तीन तो इनका नाम होता है PX PY और PZ D की बात करें यहां तक आपको पूचा था क्योंकि F की जो इस्ट्रक्ट होती हों कॉम्प X D X squared Y squared और D Z squared तो इस प्रकार भी Electron अबर वा सकता होता है TH law कि कि सी भी चीज़ की बोलेखित कि उत्तेजी दवस्ता हां Southeastije की मैं ने एक एक ओर लिया उत्तेजी दवस्ता का मेरे पास में क्योंधर क Interior मेणे क्या माल प्लिद मेन लिया कि अन्स हैं लेलिया माललोमेगनिशियम लेलिया तो मैचीन के लिए मैंने क्या किया किया हो एलेक्ट्रोर रासिवति तश्ट ourselves थी एस टू होता है तो इसके अंदर मेंszनिरे इसके बाद में देखो 3P अभी क्या पड़ा है, खाली पड़ा है, मेरे को बोला कि मेगनीशिंग की पहली उत्तेजी तवस्ता में एलेक्ट्रोन वरूओ, तो मैं क्या करूँगा, एक एलेक्ट्रोन तो यहां रख दूँगा, और एक एलेक्ट्रोन कहां चला जाएगा, यहा जे भारत, आगे वीडियो को और नईनी चीजे देखने के लिए, क्यूशन को 20 सेकिंड में कैसे करना है, एसी चीजों को समझने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करें, और बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले, अपडेट होते रहे, और यहां से अगला वीडियो जो आपको देखने के लिए मतलब उत्ते जित करेंगा, उसके लिए में एक क्यूशन देखे जा रहा हूं, जिसका आँचर आपको करना है, बहुत इंपोर्टेंट क्यूशन आपको डूढ़ना भी होसका, कि मेरा क्यूशन ये है कि अपनी आवर् तक कुल कितने तत्व भरे जा सकते, इसका आंसर फाइंड आउट करें, थैंक्यू, थैंक्यू सो मच,